हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel all VGFX पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ न्यू सीक्वेंस के बारे में कि कैसे हम न्यू सीक्वेंस क्रिएट करते हैं किसी video के लिए। आइए देखते हैं। एक तो होता है न्यू प्रोजेक्ट। प्रोजेक्ट आपने क्रिएट किया तो आपका ये सारी विंडो आ जाएगी, ये सब कुछ, लेकिन सीक्वेंस प्रोजेक्ट के अंदर बनता है जो कि टाइमलाइन पे बनता है। ये देखिए, इसको हम कर देते हैं न्यू सीक्वेंस। यहाँ पे जब आप फाइल में जाते हैं, यहाँ पे इस पोर्शन पे, ये देखिए मैं फाइल में चला गया यहाँ पे, है ना, यहाँ पे हम गए, यहाँ पे हमने जाने के बाद में यहाँ पे किया हमने न्यू सीक्वेंस। इसकी शॉर्ट कमांड क्या है, ये वाली कंट्रोल एन बी है, है ना, यहाँ पे ये शॉर्ट कमांड है इसकी, ठीक है। यहाँ पे गए, अब आपको फॉर्मेट क्या लेना है, यहाँ पे हमारे पास में बहुत सारे अलग-अलग टाइप के फॉर्मेट है। इसकी सेटिंग है कि क्या आपको रखनी है, एच डी वी रखना चाहते हैं या कस्टम रखना चाहते हैं तो आप यहाँ से रख सकते हैं। ट्रैक ऑडियो ट्रैक है, वी आर video ट्रैक है, है ना। तो यहाँ पे हम कर देते हैं एच डी वी पच्चीस फॉर्मेट, प्रजेंटली जो हमारा चलता है इंडिया में, ये एच डी वी फॉर्मेट में। और आपका उसके बाद डी एस एल आर है और पिक्सल है, कैनन है, डिजिटल एस आर है, तो अपने हिसाब से आप सीक्वेंस सेटिंग रख सकते हैं। एच डी कैम का भी है इसमें, है ना। तो एच डी वी मैं कर देता हूँ, ये पच्चीस फ्रेम पर सेकंड कर देता हूँ, पचास हाई पे। ये देखिए अब ये हमारा एक सीक्वेंस आ गया है। यहाँ पे आपने लेना है और यहाँ पे आप इस video को हम यहाँ से ड्रैग कर देते हैं। चेंज सीक्वेंस सेटिंग और कीप एग्जैक्टिंग सीक्वेंस सेटिंग, इसमें फ़र्क क्या है दोस्तों कि चेंज सीक्वेंस सेटिंग का मतलब ये होगा, जब चेंज सीक्वेंस सेटिंग करोगे आप तो ये इस video की जो video आपकी बनी हुई है, ये वाली जो ये video हमने इंपोर्ट की है, इसके अकॉर्डिंगली ही ये video एडजस्ट कर लेगा यहाँ पे प्रीव्यू विंडो में। तो इसको हमने करना क्या है, नो कर देना है, है ना। चेंज सीक्वेंस सेटिंग में कीप एग्जैक्टिंग सेटिंग हम यहाँ पे रख लेते हैं, ये वाली, है ना। ये देखिए अब क्या है, ये इस हिसाब से आप देख सकते हैं कि ये video बड़ी आ गई है, है ना, ये इसके बाहर जा रही है जो एच डी सेटिंग। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको राइट क्लिक करके आपने स्केल टू फ्रेम साइज कर देना है किसी भी video को, जो अगर आपकी बड़ी है। ये देखिए ये किया और ये आपकी video पूरे एक उसमें इस तरह से एडजस्ट हो गई है। ये देखिए ये आपकी video इस टाइप से एडजस्ट हो गई है। तो इस तरह आप न्यू सीक्वेंस बना सकते हैं। दूसरा, आपको अगर मान लीजिए सपोज करो ये आपका एक सीक्वेंस बन गया है और आपको दूसरा भी सीक्वेंस बनाना है यहाँ पे, तो क्या करेंगे, यहाँ पे न्यू सीक्वेंस करेंगे। यहाँ पे हमने किया न्यू सीक्वेंस और यहाँ पे ये कर दिया आपका ये, ठीक है। ये आपका सीक्वेंस थ्री आ गया है। ये अपने नाम से भी बना सकते हैं, गर्ल प्रोजेक्ट कर दिया मैंने। ये आपका सेकंड प्रोजेक्ट बन गया है। अब यहाँ पे आप चाह के कोई और भी फुटेज ले सकते हैं, जैसे ये फुटेज ले ली मैंने और इसको यहाँ पे रख दीजिए। आप कीप एग्जैक्टिक सेटिंग कर देते हैं और ये देखिए यहाँ पे आ गया है। तो इस तरह दोस्तों आप अपनी सीक्वेंस सेटिंग चेंज कर सकते हैं और अपने हिसाब से आप किसी भी video का फॉर्मेट बदल सकते हैं। So please keep watching my tutorial on the YouTube channel.